नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम धर्म विशेष में। आपके साथ मैं हूं मलिका। आज हम बात करेंगे सूर्य के रत्न माणिक्य की और इसी पर ज्यादा जानकारी देंगे आचार्य सचिन शिरोमणि जी, जो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आचार्य जी, बहुत स्वागत है आपका धर्म विशेष में। तो आज हम इस विषय पर बात करने वाले हैं और माणिक्य रत्न के बारे में क्या-क्या उसके फायदे होते हैं, आइए जानते हैं।
बिल्कुल मित्रों, माणिक्य रत्न आपने बहुत सुना होगा नवरत्न के बारे में, लेकिन माणिक्य के बारे में आपको आज थोड़ा सा जानकारी देना चाहूंगा कि कैसे माणिक्य रत्न जो है आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। देखिए, माणिक को जब आप पहनते हैं तो पत्रिका के अंदर सूर्य को मजबूत करने के लिए, सूर्य की स्थिति को उत्तम करने के लिए, सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं और तुला राशि के अंदर नीच के होते हैं, ये भी आपको मैं साथ-साथ जानकारी देता, देना चाहता हूं। और साथ ही साथ आपको बताना चाहूंगा कि माणिक जब आप धारण करते हैं तो पत्रिका का सूर्य किसी भी भाव का हो, वो मान के चलिए कि वो बहुत उत्तम स्थिति में हो जाता है। और आपको बताऊंगा माणिक्य को धारण करने से आपको क्या-क्या फायदे हो जाते हैं। माणिक जब जब आप धारण करते हैं तो आपका रुका हुआ कार्य पूरा होने लगता है। और जब आप माणिक धारण करते हैं, उत्तम स्थिति का हो, उत्तम क्वालिटी का ये माणिक होना चाहिए, इस चीज का ध्यान रखिएगा आप। और जब भी आप माणिक धारण करें, किस, कितने रत्ती का धारण करना है, किस राशि वाले व्यक्ति विशेष को धारण करना है, ये मैं आपको बताऊंगा। <clears throat> और माणिक जो है, आपको बता दूं कि रवि रत्न और माणिक्य के नाम से ये जाना जाता है, इसको ruby भी बोलते हैं। और माणिक से जीवन में नाम की प्राप्ति होती है, यश, विजय, मान, वैभव, कीर्ति, लोकप्रियता, पब्लिसिटी आपको बहुत आसानी से मिल जाती है। माणिक्य व्यक्ति विशेष के अंदर समाई हुई कायरता, यहां कायरता का अर्थ मैं आपको पहले समझा दूं। कायरता क्या है? <clears throat> किसी का आप सम्मान कर रहे हैं और वो व्यक्ति विशेष चुप है तो उसको आप उसकी कायरता ना समझिएगा। कायरता क्या है कि आपके अंदर के जो दब्बूपन है, आपके अंदर का जो एक डरपोक इंसान है, उसको ये मार देता है और एक उज्ज्वलता आपके अंदर पैदा करता है। सूर्य हृदय का कारक है, प्रकाश का कारक है। इसी कारण से <clears throat> जो सूर्य है वो आपकी सकारात्मक सोच को बढ़ाता है। और आपको बता दूं, यह राजनीति और उच्च पद में जितने जो लोग होते हैं वो ये धारण करते हैं। उच्च पद में आप जब प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको ये बहुत हद तक सफलता दे देता है। लेकिन कहीं ना कहीं सूर्य हृदय रोग से संबंधित बीमारियों को दूर करने लगता है। रक्तचाप की बीमारी जो हो जाती है तो उसे, साथ ही साथ पक्षाघात है, दुर्बलता। देखिए, दुर्बलता भी मैं आपको बता दूं, यहां दुर्बलता का अर्थ क्या है कि सूर्य मेष राशि के अंदर उच्च के होते हैं तो आपके अंदर एक अलग सी ऊर्जा का संचार करने लगते हैं। वहीं सूर्य तुला राशि के अंदर बैठ के आपके अंदर कुछ ना कुछ कमी कर देते हैं, आपको हड्डियों से संबंधित रोग दे देते हैं, आप कहीं भी चलते चलते गिर जाते हैं, ये चीज का आप ध्यान रखिएगा। तो ऐसे में आपको सूर्य उपासना हर तरीके से लाभकारी हो सकती है, आपके भाग्य में वृद्धि करता है और साथ ही साथ धन की आवक को पहले से ज्यादा जो है बढ़ा देता है। ये कैसे वृद्धि करता है? काल पुरुष की पत्रिका से यदि आप देखें तो लग्न से पंचम भाव का स्वामी जो कि लक्ष्मी स्थान कहलाता है, यदि आप मेष राशि के व्यक्ति हैं और आपने माणिक्य धारण किया तो आपके भाग्य में वृद्धि भी करेगा और साथ ही साथ आपके धन की आवक को पहले से बेहतर कर देगा। कौन-कौन से व्यक्ति इसे पहनते हैं? इसे इंजीनियर लोग पहनते हैं, वकील पहनते हैं, राजनेता बहुत बड़े-बड़े जो होते हैं वो इसको धारण करते हैं। व्यापार में सफलता हासिल करने के लिए व्यापारी लोग इसको धारण करते हैं। मेडिकल से संबंधित जितने भी छात्र, छात्र हैं या डॉक्टर हैं वो इसे पहने तो हर तरीके से उन्हें सूर्य का जो दुष्प्रभाव था वो दूर होकर अच्छा परिणाम मिलता है। और जो व्यक्ति विशेष डॉक्टर हैं खासतौर से, उनके हाथ में उनको यश की प्राप्ति हो जाती है। यदि वो किसी पेशेंट को देखते हैं तो मान के चलिएगा कि वो पेशेंट जो है सही हो सकता है, यानी कि उसके रोग जो हैं दूर हो सकते हैं। कारण क्या है? सूर्य मान सम्मान का भी कारक है, सूर्य रोगों को दूर करता है, सूर्य आपकी पहचान को पहले से बेहतर बनाता है। इसलिए व्यक्ति विशेष माणिक धारण करें। माणिक जब भी आप धारण करें तो इसकी एक विधि भी होती है, वो भी आपको बताएंगे। और साथ ही साथ आपको बता दूं कि माणिक जब आप धारण करते हैं तो आपके अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा के साथ साथ जो नेगेटिविटी होती है वो ऑटोमेटिकली डे बाय डे खत्म होने लग जाती है। माणिक जब आप धारण करते हैं तो एक बात और बता दूं, लगभग 7 से 12 दिन के भीतर ये जो है आपको बहुत अच्छा प्रभाव देने लगता है। लेकिन इसको पहले यदि आप टेस्ट कर लेते हैं तो आपके लिए और ज्यादा बेहतर हो सकता है।
यानी कमाल का रत्न है माणिक और सूर्य का विशेष रत्न इसे माना जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल
कितने फायदे हैं इसके अगर आप इसे धारण करते हैं? अगर आपकी kundli में ये है कि आपको इस रत्न के पहनने से फायदा होगा तो इसके अनेकों अनेक लाभ हैं। लेकिन यहाँ पर ये समझना भी ज़रूरी है कि असली माणिक की पहचान कैसे की जाए, उसके बारे में बताइए।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न किया मल्लिका जी आपने। अब आप असली माणिक को पहचाने कैसे? आपको हो सकता है कोई नकली माणिक दे दे। एक तो आपके पास तरीका यह है कि आप उसे लैब टेस्ट करा लें, यह भी मान सकता हूं मैं। लेकिन अगर आप लैब टेस्ट नहीं करा पा रहे और आप एक किसी ऐसी जद्दोजहद में, ऐसी स्थिति में फंस गए तो आप उस माणिक को पहचाने कैसे, यह भी तो आपके लिए बहुत जरूरी है। देखिए, असली माणिक को सूर्य के सामने जब आप रखते हैं तो उसके अंदर से हल्की हल्की गुलाबी और लाल किरणें निकलने लगती हैं, उसकी असली की पहचान है। असली माणिक अंधेरे में भी अपना प्रकाश छोड़ता है, क्योंकि सूर्य प्रकाश का कारक है। असली माणिक उत्तम स्थिति का होगा तो वो अपना प्रकाश अवश्य छोड़ेगा। असली माणिक को यदि आप किसी पत्थर पर घिसते हैं तो देखिएगा पत्थर घिस जाएगा, लेकिन वो माणिक बिल्कुल नहीं घिसेगा, उसके वजन में रत्ती भर भी फर्क नहीं आएगा। इस चीज का ध्यान रखिए। असली माणिक को यदि आप अपने नेत्रों पर रखते हैं, ये ध्यान रखिएगा, असली हो, उत्तम क्वालिटी का हो, यदि आप उसे अपने नेत्रों पर रखते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपनी आंखों के अंदर, नेत्रों में एक ठंडकपन, एक जो है अच्छा ही एक मतलब सकारात्मकता का मतलब महसूस करने लगते हैं। असली माणिक जो होता है वो चमकदार होता है, कांतियुक्त होता है।
एक माणिक की आपको और पहचान बता दूं, उसके अंदर का जो वाटर लेवल होता है, जो पानी होता है, वो चमकदार होता है। बहुत ज्यादा उसके अंदर क्लाउड जिसे बादल बोलते हैं वो नहीं होता। गोल और लंबे माणिक जो है हमेशा अच्छे माने गए हैं चौकोर के कंपैरेटिवली, यानी कि कोई चौकोर माणिक लें उससे अच्छा है आप गोल माणिक लें, या फिर थोड़ा ओवल शेप में या फिर लंबे शेप में लें। और आपको बता दूं, माणिक जब भी आप धारण करें तो हमेशा उत्तम स्थिति का धारण करना चाहिए, उत्तम क्वालिटी का धारण करना चाहिए, यह आपको शुभ परिणाम दे सकता है। लेकिन एक चीज और बता देता हूं आपको, माणिक के साथ साथ आप यदि पन्ना भी धारण कर लेंगे तो माणिक का भी प्रभाव सूर्य बुध का बुध आदित्य राजयोग माना जाता है, वो हम आगे भी आपको बताएंगे। तो इन दोनों का प्रभाव जो है एक विलक्षण प्रभाव देने में बिल्कुल आपको साबित हो सकता है। माणिक जब आप धारण करते हैं तो होता क्या है, आपके रुके हुए कार्य बनने लगते हैं। माणिक को पहनने से आपके ऊपर यदि किसी ने तंत्र प्रभाव किया है, यदि आपके ऊपर कोई नेगेटिव एनर्जी का असर है, तो माणिक पहनने के बाद वो नकारात्मकता का प्रभाव आपको छोड़कर दूर चला जाता है। और माणिक पहनने के क्या लाभ हैं? माणिक पहनने से यदि आप किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए आवेदन कर रहे हैं, वो आपकी पत्रिका के अंदर उत्तम स्थान का स्वामी है, तो मान के चलिए आपको माणिक पहनने से गवर्नमेंट जॉब की प्राप्ति हो सकती है, बशर्ते माणिक अच्छी क्वालिटी का हो, सही वजन में हो और उसकी जो क्वालिटी है वो बिल्कुल सही होनी चाहिए और उसका कलर भी आप बहुत ध्यान से पहनिएगा।
जी हाँ, तो माणिक की विशेषताएं यहाँ आपने जान ली, लेकिन आप उस पर क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, क्योंकि अगर अच्छी क्वालिटी होगी तभी आपको ये सब फ़ायदे उसके मिलेंगे। जो जो चीज़ें यहाँ पर आचार्य जी ने बताई, मैं उम्मीद करती हूँ आपने नोट कर ली होंगी।
जी।
उन सभी बातों का जब भी आप माणिक खरीदने जाएं खास तौर पर ध्यान रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब ये जानते हैं कि कौन-कौन सी राशि वाले व्यक्ति माणिक को पहन सकते हैं, ये बताइए आचार्य।
बिल्कुल, देखिए ये जानना बहुत जरूरी है, आपको पता कैसे चलेगा कि कौन से व्यक्ति विशेष जो है इसको धारण कर सकते हैं। मेष राशि, जो कि कालपुरुष की प्रथम राशि कहलाती है, मेष राशि के जो लोग होते हैं उनके पंचम भाव का स्वामी होता है। तो मेष राशि के जितने लोग हैं उन यदि वो माणिक धारण कर लेते हैं तो उनको धन की प्राप्ति हो जाती है, उनको बच्चों से संबंधित कोई परेशानी नहीं होती, उन्हें मंत्रणा शक्ति चाहिए तो वो मिल जाती है। किसी मंत्र को जागृत करना है तो मेष राशि के स्वामी जो है वो माणिक धारण कर सकते हैं। तो सूर्य पंचम भाव का स्वामी होने की वजह से उनकी काफी हद तक मदद कर देता है। अब बताता हूं आपको अगली राशि सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि यानी कि सूर्य की अपनी राशि। जिन सिंह राशि वाले व्यक्ति विशेष को कोई शारीरिक दुर्बलता है, वो बीमार रहते हैं, उनके कार्य रुक जाते हैं, तो मान के चलिए सिंह राशि के व्यक्ति विशेष उत्तम क्वालिटी का माणिक जो है धारण कर सकते हैं। ये धारण करने से उनको शारीरिक दुर्बलता खत्म हो जाएगी और हृदय संबंधित कोई रोग नहीं होंगे, नेत्र पीड़ा नहीं होगी और हर कार्य निश्चित तौर पर होने लगेगा, क्योंकि सूर्य अपने आप में एक बहुत बलवान ग्रह माना जाता है।
अब बारी आ जाती है वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लोग वो भी जरूर धारण करें, क्योंकि दशम भाव का स्वामी हो जाता है, आपके कार्य क्षेत्र में आपको बदलाव करके जो है आपको हर तरीके से शुभता देता है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लोग जो है माणिक अवश्य धारण करें, उनके लिए हर कार्य का जो विघ्न है वो दूर हो जाता है और गवर्नमेंट जॉब से संबंधित उनको कोई परेशानी आ रही है तो उनको माणिक अवश्य धारण करना चाहिए। और बारी आ जाती है अब धनु राशि की। धनु राशि के भाग्य स्थान का स्वामी, हर तरीके से भाग्य में आपको जो है प्रबलता चाहिए, सुबलता चाहिए, तो आप मान के चलिए आप माणिक धारण करें। और कैसे धारण करना है, कम से कम धनु राशि के जो लोग हैं कम से कम साढ़े छह से साढ़े सात रत्ती तक का माणिक अवश्य धारण करें। क्वालिटी पे बिल्कुल ना जाइएगा, अच्छी क्वालिटी का धारण करिएगा, फिर देखिए आपके हर कार्य बनने लगते हैं।
आचार्य जी, जो दर्शक हमें देख रहे होंगे वो सोच रहे होंगे कि माणिक धारण करने से तो प्रसिद्धि मिलती है, इतने फायदे होते हैं, तो वैसे तो हमने बता दिया कि कौन-कौन सी राशि वालों को ये पहनना चाहिए, लेकिन रत्न है, इसके अच्छे फायदे भी होते हैं, लेकिन अगर आपके लिए वो सही नहीं है तो आपको साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। साइड इफेक्ट भी हो सकता है। बिल्कुल।
तो किन राशियों के लिए आपको लगता है कि माणिक पहनना नुकसानदेह भी हो सकता है?
जी बिल्कुल। देखिए, कुछ व्यक्ति विशेष ऐसे होते हैं जिनकी राशियाँ कर्क हैं। देखिए, कर्क राशि के जो लोग हैं वो माणिक ना पहने। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि कर्क राशि से द्वितीय भाव का स्वामी, माना कि धन भाव का स्वामी है, लेकिन अपने से द्वितीय हर राशि हर भाव मारक होता है। तो कर्क राशि के कर्क लगन के लोग जो है माणिक कतई ना धारण करें, उन्हें कहीं ना कहीं चोट लगने का भय हो जाता है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। अब बताता हूं आपको कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि से बारहवें घर का स्वामी हो जाता है सूर्य, अकारण खर्च बढ़ जाएगा, हॉस्पिटलाइज आप हो सकते हैं। <clears throat> और आपको बता दूं आपके कार्यों के अंदर विघ्न आने लगते हैं यदि आप सिंह राशि के स्व-, माफ कीजिएगा कन्या राशि के स्वामी हैं, तो आपको बिल्कुल भी माणिक धारण नहीं करना है। मकर राशि, मकर राशि के लिए भी आपको बता दूं अष्टम भाव का स्वामी हो जाता है सूर्य, तो ऐसे में अकारण कलह कलेश बढ़ सकता है, आपके ससुराल से आपका संबंध खराब हो सकता है, और आपको बताऊं आपके जीवन साथी से आपका वाद विवाद हो सकता है। तो बिल्कुल भी सो इस चीज को आप गांठ मार लीजिएगा कि मकर राशि के जो लोग हैं माणिक धारण ना करें। और वैसे भी मकर राशि और सिंह राशि का कहां से संबंध है, दूर दूर तक कोई संबंध नहीं आता। अब बारी आ जाती है कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जो लोग हैं उनसे सप्तम भाव का स्वामी यानी प्रबल मारक हो जाता है कुंभ राशि और कुंभ लगन के लिए सूर्य। तो ऐसे में कुंभ राशि वाले जातकों की पत्रिका के अंदर यदि सूर्य नीच अवस्था में है और वो माणिक धारण करने की सोचें तो ऐसा स्वप्न में भी ना सोचिएगा। आकारण ही आपको जो है विघ्न में डाल सकता है, आपका एक्सीडेंट करा सकता है, आपको चोट पहुंचा सकता है, आपकी दाईं या बाईं आंख पर चोट लगा सकता है। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। कोई भी ग्रह यदि नीच अवस्था के अंदर, ये माणिक के बारे में नहीं किसी भी ग्रह के बारे में है, कोई भी ग्रह यदि नीच अवस्था के अंदर है तो उसका रत्न या उपरत्न आप ना पहने, इससे अच्छा रहेगा।
कि आप जो है उसके स्त्रोत का पाठ करें, उसके कवच का पाठ करें, उसके कवच को किसी योग्य विद्वान ब्राह्मण से बनवाकर अपनी दाईं भुजा या बाईं भुजा पर आप धारण कर लें, ये आपके लिए सर्वोत्तम रहता है।
जी हाँ, तो आज हम चर्चा कर रहे हैं माणिक्य रत्न के बारे में, जिसके बहुत से फायदे हैं। और ये आपने जान लिया कि आपकी अगर इन राशियों के लिए ये नुकसानदायक है और किन राशियों के लिए ये धारण करना अच्छा रहेगा।
नुकसानदायक हो सकता
लेकिन अब ये जान लेते हैं कि माणिक धारण करने की आसान विधि क्या है।
बिल्कुल मित्रों, माणिक जब आप धारण करते हैं, आपको यह पता चल गया कि मुझे माणिक अमुक रत्न या माणिक रत्न जो है धारण करना है। सर्वप्रथम माणिक को सोने या तांबे की अंगूठी में ही धारण करना चाहिए, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। जब भी आप धारण करें तो किसी शुक्ल पक्ष के रविवार के दिन, शुक्ल पक्ष के रविवार के दिन सूर्योदय से एक घंटे के भीतर, यानी कि सूर्योदय, यानी कि रविवार का दिन हो, सूर्योदय से लेकर एक घंटा उसी की ही होरा होती है, यानी कि सोमवार का दिन है तो सोमवार को सूर्योदय से लेकर एक घंटा चंद्रमा की होरा, रविवार के दिन <clears throat> सूर्योदय से लेकर एक घंटा रविवार की होरा, तो उसी होरा में उसको यदि आप धारण करेंगे तो आपको बहुत शुभ परिणाम मिलेगा। दाएँ हाथ की अनामिका उंगली में आप इसे धारण करें। धारण करने से पहले पंचामृत से इसे स्नान कराएँ। दूध, दही, घी, शहद और शक्कर अच्छे से मिलाइएगा। हो सके तो किसी चांदी के पात्र में ये ले लीजिएगा, फिर उसे स्नान कराइएगा। ओम ग्रहणी सूर्याय नमः मंत्र का आप जाप करिएगा। तत्पश्चात आप इसे फ्रेश वाटर या गंगा जल से आप धो सकते हैं। धारण करने के बाद आपको बता दूँ, धारण करने के बाद जब आप अनामिका उंगली के अंदर इसको धारण करेंगे, धारण करने के बाद आप सूर्यदेव को नमस्कार करें और अपने पिता के चरण स्पर्श जरूर करें। इस चीज का आप खासतौर से ध्यान रखिएगा, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो इसके गुणों में, इसके प्रभाव में कुछ ना कुछ कमी आ जाती है। सूर्य पिता के कारक होते हैं, तो इसलिए आप यदि जब भी नील, अ, माफ कीजिएगा, जब भी आप माणिक धारण करें तो अपने पिता के चरण स्पर्श करें, तो आपका माणिक जो है आपको बहुत अच्छा प्रभाव देता है। लेकिन माणिक कभी भी जो है आप चांदी में ना धारण करें, बहुत ही रेयर स्थिति में ये धारण किया जाता है और तांबे में हमेशा ये शुभ परिणाम देता है। एक आपको और उपाय बता देता हूँ, माणिक को धारण करने के बाद आपको ऐसा क्या करना चाहिए कि आपको बहुत उत्तम रिजल्ट दे दे ये माणिक। देखिए, जब भी आप विधि विधान से माणिक रत्न धारण करें तो धारण करने के पश्चात पिता के चरण स्पर्श तो आपने कर लिए, फिर उसके बाद क्या करना है, घर से निकलना है और घर से निकल के या तो फिर आप घर से ही मीठा भोजन तैयार करवा लीजिए, कुछ मीठा नमकीन बिल्कुल ना लीजिएगा, या फिर आप बाहर से परचेज कर लीजिए मीठा भोजन, उसको लेकर किसी नेत्रहीन विद्यालय जाइए। नेत्रहीन विद्यालय जाने के बाद अपने दाएँ हाथ से सभी नेत्रहीन व्यक्तियों को आप जो है मीठा भोजन वितरित कर दीजिए, दान कर दीजिए। और हो सके तो नेत्रहीन विद्यालय के अंदर कुछ आटे की, कुछ चीनी की, कुछ गेहूँ की व्यवस्था इस तरीके से करा दीजिए, या फिर वहाँ पर जल की व्यवस्था करा दीजिए। हर तरीके से नेत्रहीन विद्यालय में आपका दान देना आपका श्रम देना, आपका योगदान देना आपके सूर्य को हर तरीके से बलवान करता है। तो करके देखिएगा मित्रों, हर तरीके से पहना हुआ, इस तरीके से पहना हुआ माणिक आपको लाभ अवश्य देगा।
जी हाँ, तो जब आप धारण कर लेंगे तो उसके बाद आपको क्या कुछ करना है ये तो आपने जान लिया। एक और चीज़ मैं यहाँ आपसे पूछना चाहूँगी कि जैसे सूर्य का विशेष रत्न माणिक्य को माना जाता है, तो क्या कोई परहेज भी आपके मतलब आचरण में किसी तरह का बदलाव या अपने लाइफस्टाइल में किसी तरह का बदलाव ज़रूरी होगा धारण करने के बाद?
जी बिल्कुल, देखिए जब भी आप माणिक धारण करें सर्वोत्तम तो अपने आचरण पर ध्यान रखें। उसके बाद झूठ बोलने से बिल्कुल परहेज करें, बड़ों का सम्मान करें और साथ ही साथ अपने से अपने जो पिता हैं, पिता के उम्र के जितने व्यक्ति विशेष हैं उनके चरण स्पर्श करना आरंभ कर दें। हर तरीके से सूर्य का शुभ शुभ जो है परिणाम जो है आपके सामने होगा।
जी हाँ, तो आपने यहाँ पर माणिक्य की विशेषताएं जानी, किस तरह से उसको धारण करना है, आसान विधि भी आचार्य जी ने आपको बताई। बहुत बहुत शुक्रिया आचार्य जी शो में जुड़ने के लिए हमारे साथ। धर्म विशेष में फिलहाल इतना ही।